गुड मोर्निंग दियर स्टूडेंस, सैकिंड क्लास, सैकिंड एवन, साइंस लेसन टू, पार्ट त्री, इसमें आपको मैं एक्सराइज करवाऊंगी यह जो दी गई है हमारी बैक में, लेसन हम पूरा रीड कर चुके हैं, चलिए शुरू करते हैं, टिक for correct sentences and cross for wrong sentences, जो right है उसके लिए हम टिक कमाक लगाएंगी और जो wrong है उसके लिए हम cross करेंगी, चीक हैं, trimming nails regularly is our good habit, nails नाखुनों को नियमित रूप से काटना good habit है, yes, right है ये तो हम टिक लगाएंगे, we should throw garbage and wrappers in open areas, हमें जो ये कूड़ा है और ये जो packet होते हैं, ये खुले में गेरने चाहिए, no, तो हम क्या करेंगे यहां पर, cross करेंगे, eating healthy food keeps us fit and healthy, जो अच्छा वोजन हम खाते हैं, वो क्या करता है हमें, fit रखता है और healthy, स्वास्थ रखता है, yes, तो इसके लिए हम टिक करेंगे, ठीक है, everyone like an ill mannered person, जो हर एक को, हर एक like करता है, जो गंदी आदितों वाला person होता है, जो बिमार रखता है, ill mannered person, जिसको manners नहीं है, साथ सफाई की, no, तो हम cross करेंगे, इसमें हमें क्या करना है, next में, match the following, picture को देखना है, और जो sentence हम read करेंगे, उसको picture के साथ match करना है, I brush my teeth everyday, तो इसमें कौन सी है वो picture, brush करते हुए, ये, तो हम क्या करेंगे, इस से match करेंगे, I comb my hair properly, तो ये, ये है, I eat fresh fruits and vegetables, ये है, I give respect to my elders, एक बार फिर से देखेंगे, I brush my teeth everyday, मैं हरोज brush करता हूँ, तो इस से मिलाएंगे, ये ब्रश कर रहा है, ठीक है, I comb my hair properly, मैं अच्छे से अपने बाल कंगी करता हूँ, ये कर रहा है कंगी, इस से मिलाएंगे, I eat fresh fruits and vegetables, मैं ताजे फालोर सब्जियां खता हूँ, तो इस से मैच करेंगे, I give respect to my elders, मैं अपने बड़ों का सम्मान करता हूँ, कौन सी पिक्चर है, ये, तो ये ही exercise थी हमारे इसमें, ये आपको ऐसे ही feel करनी है, जैसे मैं ने करवाई ये आप, ठीक है बटा, good bye,